गुजरात चुनाव में जहां कांग्रेस विकास के पागल होने की बात कह रही है और BJP गुजरात को विकास बता रही है, वहीं VHP नेता Pravin Togadia ने गुजरात में बेरोजगारों को रोजगार और किसानों की कर्ज माफी को मुख्य मुद्दा बताया है। तोगड़िया ने कहा कि सभी राजनीतिक पार्टियों को यह बताना चाहिए कि गुजरात के 20 लाख बेरोजगारों को रोजगार देने, किसानों की कर्ज माफी, उन्हें लागत का डेढ़ गुना मूल्य देने और बंद पड़ी पैंतालीस हजार स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को खोलने का उनके पास क्या प्लान है। तोगड़िया का कहना है कि गुजरात चुनाव में मेरा आकलन है कि पहली बार गुजरात की राजनीति का पूर्ण हिंदूकरण हो गया है। पहले सिर्फ बीजेपी के लोग ही मंदिर जाते थे, अब राहुल गांधी द्वारका चामुंडा मंदिर जा रहे हैं और फिर मोदी वहां जा रहे हैं। मोदी अक्षरधाम मंदिर जाते हैं तो राहुल गांधी भी उनके पीछे पीछे चले जाते हैं। VHP नेता ने कहा कि इसके साथ ही पहली बार 20 लाख बेरोजगारों का मुद्दा, किसानों को कपास और मूंगफली का सही मूल्य मिलने का मुद्दा, महंगी शिक्षा का मुद्दा जोर शोर से उठाया जा रहा है, लेकिन पहले इनकी चर्चा नहीं होती थी। तोगड़िया के मुताबिक पटेल, ओबीसी और एससी से तीन लीडर उभरे हैं, लेकिन इनके बीच अंतरजातीय संघर्ष या द्वेष नहीं हो रहा, क्योंकि बेरोजगारी वहां की मुख्य समस्या है। वह रोजगार की बात कर रहे हैं। हालांकि तोगड़िया ने BJP के विकास मॉडल पर कुछ भी बोलने से मना कर दिया, लेकिन कहा कि हमें जॉबलेस ग्रोथ से बाहर आना पड़ेगा, क्योंकि जीडीपी की दर तो बढ़ रही है लेकिन रोजगार के अवसर कम हो रहे हैं।